नमस्कार बच्चों, मैं Dr.Sunita Kamal, S P C government college Ajmer. बच्चों, आज जो आपका वीडियो हम बना रहे हैं वो आपके 19वीं शताब्दी में भारत में जो 19वीं शताब्दी में समाज सुधार हुए थे उनके क्या कारण थे उस पर आधारित है। तो पहले हम ये देखेंगे कि स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी राजा राम मोहन राय, इन्होंने जो सुधार किए थे तो उसको करने के पीछे कारण क्या थे। 19वीं शताब्दी के भारत की महान विशेषता ही है वो है पुनर्जागरण आंदोलन। इससे भारतीय इतिहास में एक नए युग का प्रारंभ हुआ। उस समय में समाज में जाति प्रथा, बाल विवाह, पर्दा प्रथा, मूर्ति प्रथा, छुआछूत, बहुदेवतावाद और विधवा विवाह निषेध आदि बुराइयाँ विद्यमान थीं। धर्म में अनेक प्रकार के आडंबर, कर्मकांड का प्रवेश हो गया था। इसीलिए उस समय की धार्मिक स्थिति अच्छी नहीं थी, क्योंकि ईसाई धर्म के प्रचार के कारण लोगों का ध्यान उसकी तरफ आकर्षित हो रहा था और हिंदू धर्म से लोगों की आस्था हटती जा रही थी। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा बुराइयाँ आ गई थी। तो ऐसे समय में हमारे देश में पुनर्जागरण होना बहुत ज़रूरी था। पुनर्जागरण अर्थात फिर से जागना या फिर से उदय होना। तो कुछ ऐसे महापुरुष हुए, जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया, जिन्होंने समाज एवं धर्म में व्याप्त दोषों को दूर करने का हर संभव प्रयास किया। इसके लिए उन्होंने अनेक सुधारवादी आंदोलन चलाए, जिसके कारण आधुनिक भारत का निर्माण संभव हो सका। तो अब हमें देखते हैं कि इन कारणों में ईसाई धर्म का प्रचार, ईसाई धर्म के प्रचारकों ने सोते हुए हिंदुओं को जगाया। जब भारत में अंग्रेजों का शासन स्थापित हो गया तो उन्होंने निम्न वर्ग के लोगों को नौकरी का आरक्षण और अन्य प्रलोभन देकर ईसाई बनाना प्रारंभ कर दिया। अंग्रेजी सरकार ने भारत में ईसाई धर्म के प्रचार के लिए काफ़ी धन व्यय किया और पादरियों को धर्म प्रचार के लिए उत्साहित किया। इसका परिणाम ये हुआ कि पादरी वर्ग ने ईसाई धर्म की प्रशंसा जोर शोर के साथ की, उनका प्रचार किया और दूसरी तरफ हिंदू धर्म की कुरीतियों, आडंबर, अंधविश्वासों का मजाक उड़ाया। जब हिंदू ईसाई धर्म की तरफ आकर्षित होने लगे तो हिंदू धर्म के जो विद्वान थे उनकी आँखें खुली। उन्होंने सोचा ये तो ठीक नहीं हो रहा, और उन्होंने धर्म के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए सुधार करने का निश्चय किया। और इसी का परिणाम है कि जो आर्य समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना हुई, इसी कारण से हुई, जिसने ईसाइयों की धार्मिक कमियों पर प्रकाश डाला और हिंदुत्व के महत्व का बखान किया और भारतीयों को अपनी प्राचीन सभ्यता और संस्कृति का ध्यान जो है वो आकर्षित कराया। तो अब आप देखिए कि ईसाई धर्म का प्रचार जो था वह सुधारवादी आंदोलनों का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण बना।
अब ये तो हुई ईसाई धर्म के प्रचार की बात। अब हम देखते हैं कि अंग्रेज़ी शिक्षा का प्रसार। अंग्रेज़ी शिक्षा का जो प्रसार हुआ भारत में, अंग्रेज़ी शासन की स्थापना के बाद लॉर्ड मैकाले के सुझाव पर भारतीयों की शिक्षा का माध्यम अंग्रेज़ी घोषित किया गया और भारतवासियों ने अंग्रेज़ी के माध्यम से शिक्षा प्राप्त की तो उन्होंने पाश्चात्य साहित्य का अध्ययन किया। और वैसे भी लॉर्ड मैकाले का यही उद्देश्य था कि एक ऐसा भारतीय पैदा किया जाए जो रंग रूप में तो भारतीय हो और वह उसके जो विचार हैं और जो उसकी भाषा है, माध्यम जो है वो अंग्रेज़, अंग्रेज़ी हो जाए। तो इसका अब लोगों में बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा और अंग्रेज़ी साहित्य से उन्हें ये प्रेरणा मिली कि भारत, पाश्चात्य शिक्षा में क्या था? पाश्चात्य शिक्षा में तर्क की शक्ति का बहुत ज़्यादा विकास था। तो इससे भारतीयों में भावना जागृत हुई, उनका दृष्टिकोण जो है बदला और फिर धार्मिक सामाजिक सुधारों का वातावरण तैयार हुआ। इसी प्रकार से क्या हुआ कि भारत का विदेशों से संपर्क हुआ। अंग्रेज़ों के शासन में यातायात के साधनों का बहुत विकास हुआ, इसलिए भारतीय लोग चीन, जापान, फ्रांस, अमेरिका आदि देशों में जाने लगे। जब भारत के लोग विदेशों के संपर्क में आए तो उनके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में जो था वो क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ और क्रांतिकारी परिवर्तनों ने क्या किया, पुनर्जागरण को जन्म दिया। इसके अलावा प्रेस, आप देखिए, छापाखाना, भारतीय छापाखाना और साहित्य, छापाखाना और साहित्य ने पुनर्जागरण में बड़ा योगदान दिया। छापेखाने का आविष्कार हो जाने से कई पत्र पत्रिकाएँ और साहित्यिक पुस्तकों का प्रकाशन हुआ, जिनमें सामाजिक बुराइयाँ, कुप्रथाएँ जो थी उन पर प्रकाश डाला गया और शिक्षित वर्ग जब इनको ने पढ़ा तो उन्होंने इन बुराइयों को दूर करने का भरसक प्रयास किया और पत्र और पुस्तकों के ने लोगों के हृदय में राष्ट्रीय भावना जो थी वो जागृत कर दी। अब इसके अलावा प्राचीन सांस्कृतिक परंपरा का ज्ञान, मतलब भारतीयों को ही अपनी सांस्कृतिक परंपरा का ज्ञान नहीं था। भारतीयों को ही विदेशी, आप बड़ा आश्चर्य करेंगे कि भारतीयों को विदेशी साहित्य के माध्यम से अपनी प्राचीन संस्कृति की महानता का पता पड़ा। मतलब उनको यही पता नहीं था कि हमारे देश में कितने महापुरुष हुए हैं, कितने महान साहित्य है हमारा। वो मतलब आप देखिए कि अंग्रेज़ों ने हमारे को बताया कि तुम्हारे देश में कितना अगाध साहित्य भरा पड़ा है। अठारहवीं शताब्दी के अंत में कई अंग्रेज़ विद्वानों ने संस्कृत भाषा का अध्ययन करने के बाद हिंदुओं के धर्म ग्रंथों का अंग्रेज़ी भाषा में अनुवाद किया और उसको पढ़ के, जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम उदाहरण के लिए, उसका अंग्रेज़ी में अनुवाद हुआ। तो अंग्रेज़ी सरकार ने बहुत एक संस्कृत कॉलेज की भी स्थापना की। अंग्रेज़ों के द्वारा संस्कृत साहित्य को प्रोत्साहन देने के संस्कृत भाषा का पुनरुद्धार संभव हुआ और विश्व के सामने प्राचीन भारतीय गौरव उपस्थित हुआ। जब भारतीयों को पता पड़ा तो उनमें ये भावना आई और उन्होंने उनके मन में बल्कि आत्महीनता के स्थान पर आत्मविश्वास की भावना भरी।
राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद ने भारतीयों को अपनी संस्कृति का ज्ञान अवगत कराया। और इसी प्रकार से पश्चिमी संस्कृति का प्रसार हुआ, क्योंकि और पश्चिम संस्कृति में सबसे अच्छी बात ये थी बुद्धिवादी विचारधारा। बुद्धिवादी विचारधारा होती है तर्क शक्ति का विकास। विद्यार्थियों, आपके दो नंबर का प्रश्न ये भी आ सकता है कि बुद्धिवादी विचारधारा किसको कहते हैं, उसका अर्थ क्या होता है। तो आप ये लिखेंगे इसमें, तर्क तर्क प्रणाली के आधार पर किसी बात को स्वीकार नहीं करना, भारतीयों के जीवन के सभी क्षेत्रों में परिवर्तन करने की भावना जागृत हुई। तो अब ये बात रही कि इस प्रकार 19वीं शताब्दी में समाज सुधार जो हुआ उसके यही सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, आर्थिक और ये सब कारण थे। इसीलिए Brahmo Samaj, Arya Samaj, Ramakrishna Mission, sorry Theosophical Society आदि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन प्रारंभ हुए। ये तो हुआ आपके 19वीं शताब्दी के भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनों के कारण। अब हम अगले वीडियो में देखेंगे कि राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की। उनका वर्णन हम अगले वीडियो में आपको करवाएंगे। धन्यवाद।